MA हिंदी उत्तरार्ध के प्रिय विद्यार्थियों, हम अज्ञेय हीरानंद वात्स्यायन की कविता असाध्य वीणा का पाठ कर रहे हैं। लगातार हम यहाँ थे पिछली बार स्मरण दिलाने के लिए। हाँ मुझे स्मरण है, बदली कौंद पत्तियों पर वर्षा, बूंदों की पटपट, जल का कल निनाद। हाँ मुझे स्मरण है, कवि असाध्य वीणा की ये पंक्तियाँ हैं जिसमें प्रियंवद याद कर रहा है जब वीणा उसकी गोद में रखी है। गोद में रखी वीणा बजाने के बजाय वो स्मरण कर रहा है, सब कुछ याद कर रहा है। किरीट तरु कैसा है, किस तरह का है, क्या प्रभाव है, कहाँ तक उसका असर है, किस किस को संरक्षण देता है किरीट तरु। किरीट तरु कितना महत्वपूर्ण है और किरीट तरु का फैलाव विस्तार कितना है, ये निहित है इस भावबोध में। हाँ मुझे स्मरण है। कैसे स्मरण हुआ? वीणा बजाने का आग्रह राजा का प्रियंवद से किया जाता है और सारी सभा मौन होकर के मौन साधे बैठी है और इस उम्मीद के साथ कि प्रियंवद बोलेगा, प्रियंवद की वीणा बोलेगी, प्रियंवद यहाँ वीणा बजा के रहेगा, ऐसा राजा ने संदेशित किया, ऐसी उम्मीद की। और प्रियंवद है कि वीणा अपनी गोद में रखी है और आत्मार्पित, समर्पित हो रहा है। हमने आठवें व्याख्यान में दुनिया मेरे आगे एक स्तंभ है जनसत्ता का, जो दिल्ली से प्रकाशित होता है। सत्ता में छह दिन दुनिया मेरे आगे अलग अलग लेखक रचनाकार इस स्तंभ को लिखते हैं। तो एक स्तंभ का था बुद्धिजीवी का हर्ष, जिसमें दिखाया गया है कि जो पूरी तरह से तदाकार हो जाता है, समर्पित हो जाता है, जिसमें समर्पण भाव होता है, उसका हर्ष किसी से छुपा नहीं रह सकता। और यहाँ पर प्रियंवद वीणा के सामने नतमस्तक है, आत्मार्पित है, समर्पित है।
विनम्रता के साथ अपना अहम विसर्जित करते हुए प्रियंवद वीणा के सामने नत है और यहाँ स्मरण कर रहा है कि वीणा जिससे बनी है, किससे बनी है? लकड़ी से बनी है। लकड़ी किसकी है? किरीट तरु की है। और किरीट तरु कैसा है? उसका वर्णन, चित्रण कविता में बखूबी, बहुमुखता के साथ किया जा रहा है। बिंबात्मकता कविता में है, प्रतीकात्मकता कविता में है, वायवीयता कविता में है और कविता में आध्यात्मिकता निहित है जो बताया जाएगा और यह अर्थ वहाँ तक जाता है। जब जड़ें उसकी वासुकी नाग तक पहुँच जाती है, वासुकी नाग भी जिस पर सिर रखकर आराम कर लेता हो, उसकी जड़ें जो वासुकी नाग पूरी पृथ्वी को उठाए हुए है, उसको भी अगर आराम करने की ज़रूरत होती है तो वो उस जड़ों पर, उस किरीट तरु की जड़ों पर सिर रख करके आराम कर लिया करता है। उसी किरीट तरु को प्रियंवद याद कर रहा है और याद इस तरह से कर रहा है कि हाँ मुझे सब स्मरण है। बदली कौन पत्तियों पर वर्षा। जब बादल बरसते हैं और बदली में, बादलों में कौन बिजली की चमकती है और उस पत्ते पर, किरीट तरु के पत्तियों पर वर्षा की बूंदें गिरती है, बूंदों की पट-पट की आवाज़ भी सुनाई देती है, पत्तों की हिलने की आवाज़ सुनाई देती है, हवा सनसनाती हुई चलती है, उसकी भी एक स्वर होता है, जल का कल निनाद। और जिस तरह से जल वहाँ पर होता है। कोहरे में छनकर आती पर्वती गाँव के उत्सव ढोलक की थाप, गड़रिए की अनमन बांसुरी, कठफोड़े का ठेका, फुलसुंगनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल की झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। हमने याद किया कि हम यहाँ थे और ये पंक्तियाँ हैं कविता की, कोहरे में छनकर आती पर्वती गाँव के उत्सव की ढोलक की थाप। प्रियंवद याद कर रहा है, प्रियंवद याद कर रहा है किरीट तरु को, किरीट तरु के ऊपर मौसम का प्रभाव, बरसात का, बूंदों का गिरना, फिर कोहरे का छाना और कोहरे के बाद खोर, कोह, कोहरे में छन कर आती पर्वती गाँव के उत्सव जो मनाया जाता है उसके ढोलक की थाप, ढोलक पर जो थाप बजाई जाती है, उत्सव मनाया जाता है, तो उस पर्वती गाँव से किस तरह से वो स्वर सुनाई देता है। उस कोहरे में छन छन करके जब वो आवाज़ आती है, गड़रिए की अनमन बांसुरी, कठफोड़े का ठेका, अब आप ताजुब करेंगे या कवि की उस भाव संवेदना को समझ सकते हैं और किस तरह से भाव खड़ा किया जा रहा है और किस तरह से छोटी छोटी चीज़ें यहाँ साकार होती है और किस तरह से ध्वनि उतरती है, ध्वनि सुनाई पड़ती है। अलग अलग चीज़ों की ध्वनि या हम देख सकते हैं कि वो गाँव गाँव सामान्य नहीं, पर्वतीय गाँव है। गाँव सामान्य अवस्था में नहीं, कोहरा छाया हुआ है, उत्सव मनाया जा रहा है इसके बावजूद और वहाँ ढोलक बजाई जा रही है। कोहरे में छन कर आती पर्वतीय गाँवों के उत्सव ढोलक की थाप और उसी वक्त गड़रिए की अनमन बांसुरी। गड़रिया जो आ, वो गड़ गड़रियों को गाडरों को चरा रहा है, चराते हुए बांसुरी बजा रहा है, उसकी अनमन बांसुरी यानी वो मंद स्वर सुनाई दे रहा है। उसी समय कठफोड़े का ठेका, एक कठफोड़ा यानी कठ कठ यानी लकड़ी लकड़ी उस पेड़ को की लकड़ी को लगातार अपनी चोंच से ठोकता रहता है, कट कट की आवाज़ करता रहता है और लकड़ी में छेद कर देता है। वो उसे कठफोड़ा कहते हैं। कठफोड़े का वो टक टक की आवाज़ लगातार जो आ रही है, उसका वो टंकार भी सुनाई दे रही है। फुल सुंगनी की आतुर फुरकन। और वो जो फूल खिलते हैं, फूल जब खिलते हैं तो कई तरह के पंछी आ आ करके, तितलियाँ आ करके सूंघती है। और वो जो सूंघती है फूल सूंघनियाँ, उनका नाम रखा है, वो आतुरता से आती फूल के पास खिलते ही मंडराती है उस पर, वो शहद वहाँ से चुनती है। उसकी आतुरता, उसकी फुरकन यानी वो पंख से उड़ करके फिर पंख समेट के उस पर बैठना, उस पंख की आवाज़ का आना या फूल सूंघते वक्त की जो आवाज़ हो सकती है और वो उत्साह, वो फुरकन, यहाँ देखिए, उस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल की झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। ओस बूंद की ढरकन इतनी, यानी ओस जब पड़ती है तो ओस की बूंद बिजली के बल्ब की तरह सुबह सुबह चमकती हुई दिखाई देती है। ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल, तरल कि झरते मानो। कितनी कोमलता है, तरलता है, पारदर्शिता है और किस तरह से वो झरने से पहले जब उसके ऊपर और गिरती है तो नीचे टपक जाती है, नीचे टपक करके किसी घास पर लटक जाती है, लटकती है तो बिजली के बल्ब की तरह वो सुबह सुबह सूर्य की जब किरण पड़ती है तो चमकार उसकी देखी जा सकती है। उसकी झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। हर सिंगार का पौधा आपने देखा होगा, वो जब उस पर फूल खिलते हैं तो सितारों की तरह सफ़ेद और लाल रंग उस पर छोटी छोटी पंखुड़ियाँ, और फिर वो सुबह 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 से ही उसका गिरना हर सिंगार का जैसे फूल बन गई हो, वो ओस की बूंद। भरे शरद के ताल लहरियों की सरसर ध्वनि, कूजों का क्रेकार, कांद लंबी टिटिब की पंख युक्त सायक सी हंस बलाका, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मंद पतंग की जहाँ तहां टकराहट, जलप्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में संस्कृति की साए साए। कितनी तरह की आवाजें भर भरे शरद के ताल, शरद ऋतु में जो ताल तलैया भर जाते हैं और उनमें जो लहरें आती है, उसमें जो आवाज़ लहर की सर सर की ध्वनि, और उसी में कैकार की आवाज़ जब उसमें पंछी चल रहे होते हैं हंस, और उनके कैकार इस तरह के तीन चार सफ़ेद सफ़ेद लंबे लंबे पंख वाले, लंबे गर्दन वाले उन पानी पर दौड़ते हुए एक आवाज़ करते हैं। कांध लंबी टिटबी की टिटोड़ी, इधर टिटबी की लंबी कांध कौंध जाती है, पंख युक्त सायक सी हंस पलाका, और आसमान में हंस एक पंक्ति में लयबद्ध होकर के उड़ते हैं। चीड़ वनों में गंध अंध उन्मंद पतंग की जहाँ तहां टकराहट, और चीड़ के वन जहाँ अलग अलग तरह के पौधे अलग अलग तरह की गंध देते रहते हैं, उस उन्मादित कर देने वाली गंध से अंधे होकर के पतंग इधर उधर उड़ते हुए जहाँ तहां आपस में टकराते रहते हैं। और जलप्रपात, पहाड़ से बहने वाला वो पानी जो कहीं ऊँचे नीचे स्रोतों से गुजरता हुआ, आवाज़ करता हुआ एक स्वर उसका होता है। और अंधेरी रात में झिल्ली दादुर कोकिल चातक की मिली जुली मेढक लगातार टर टर की आवाज़ करता है। झिल्ली, कोकिल, कोयल और चातक जो रात में ही बोलती है, झनकार, झिंगर, झिल्ली, झिंगर जो लगातार बोलता है, इन सब की पुकार ऐसा लगता है जैसे किसी को पुकार रहे हो। पुकारों की यति से संस्कृति की साए साए। और अंधेरी रात में जब वो साए साए का सन्नाटा होता है, इन सब का मिला हुआ स्वर साए साए की आवाज़ में प्रतिध्वनित होता है। आप अंधेरी रात में, रात के बारह दो के बीच अगर आवाज़ सुनने का प्रयास करेंगे, जब सब कुछ शांत हो जाता है, सब कोई सो जाते हैं, पशु पंछी आदमी, बल्कि यूँ कहें कि किसी हाईवे पर ना हो घर, जंगल में हो, तब कौन सी आवाज़ आएगी? तब ये सारे स्वर जो अभी अभी अज्ञेय ने असाध्य वीणा में प्रतिपादित किए, निरूपित किए, वो सारी मिलकर के आवाज़ साए साए के रूप में दिखाई देती है। एक योगी ने यहाँ तक दावा किया है कि जब आप सो जाते हैं, बल्कि आप सोते वक्त सोने का उपक्रम करते हुए नींद आने से पहले आप कान में रुई भर लें और अंदर की आवाज़ सुनने का प्रयास करेंगे तो पता चलेगा कि अंदर की आवाज़ में भी इसी तरह से साए साए कई तरह की आवाज़, ब्लड का इधर उधर आना जाना, धमनियों की आवाज़ भी सुनाई दे सकती है। यानी कभी भी सन्नाटा नहीं होता, आवाज़ होती है, साए साए में भी आवाज़ निहित है। हाँ, मुझे स्मरण है, दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो यूथ, घरघराहट चढ़ती बैया की, रेतीले कगरी का गिरना, छप छड़ाप, झंझा की फुफकार तप्त, पेड़ों का अर्रा कर टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपक। हाँ, मुझे स्मरण है। क्या क्या स्मरण है? दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़। बरसात के दिनों में जब पहाड़ की तरफ़ देखते हैं, ऊँचे ऊँचे पहाड़ों की तरफ़, तो वहाँ से काले मेघ जब बरसते हैं।
वो बादल काले काले जब सघन होकर के आते हैं, पहाड़ की तरह आते हैं, लगता है जैसे हाथियों का माना चिंगाड़ रहा हो यूथ। अगर हाथियों का समूह जंगल में हमें दिखाई दे जाए चिंगाड़ता हुआ तो कितना डरा देता है, भयभीत कर देता है। उसी तरह से काले काले मेघ भयावह जंगल में अकेले व्यक्ति को कितना डरा सकता है। वो काले मेघ नहीं, मानो हाथियों का समूह हो। घर घराहट चढ़ती बैया की, रेतीले कगरी का गिरना छपछड़ाप, घर घराहट चढ़ती बैया की। जब चढ़ती हुई नदी घरघराती हुई आती है, उफान आता है उसमें, वो चढ़ रही होती है तो उसके किनारे की जो रेत है उनका गिरना, छप छड़ाप की आवाज, वो आवाज भी यहाँ सुनाई देती है। झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अर्रा कर टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, पेड़ों का अर्रा कर टूट कर गिरना। और ऐसे में जब किनारे की रेत गिरती है, मिट्टी गिरती है और उस पे किनारे पर लगे हुए पेड़, वर्षों से खड़े पेड़ भी गिर जाते हैं, अर्रा कर उसकी एक अलग तरह की आवाज होगी, अर ये आवाज जिसको यहाँ अर्रा कर टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपक। और वो जब ओले गिरते हैं, बरसात जब होती है तो मोटी मोटी बूंदें गिरती है, लेकिन उस बरसात के साथ कभी कभार ओले गिरते हैं, तो ओले कितने भयावह हो सकते हैं, जैसे गाल पर चपत पड़ रही हो, कोई चपत मार रहा हो जोर से, इस तरह से सुनाई देता है।